Hi everyone, कैसे हैं आप सभी। I hope आप सभी बहुत अच्छे और स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूंगी ब्रेड की ऐसी रेसिपी जिसे आप बिना गैस जलाए, बिना किसी झंझट के फटाफट से बना सकते हैं, बिल्कुल कम टाइम में। तो मैं मावा सैंडविच बना रही हूँ, ब्रेड के मावा सैंडविच। और ब्रेड तो फ्रेंड्स सभी के फ्रिज में रखे ही रहते हैं और इजी तरीके से बनाएंगे, बिल्कुल टाइम कम लगेगा और बिना गैस जलाए त्योहारों पर हम ये मिठाई बना सकते हैं और खाने में बहुत ही यम्मी लगेगी। तो सबसे पहले ब्रेड लिए मैंने, ब्रेड स्लाइस लिए है। इन्हें आप चाहो तो किसी भी शेप में कट कर सकते हो। तो आपके पास कोई ढक्कन है, कोई राउंड शेप का, या फिर कोई कुकी कटर है, या फिर कोई भी आपके घर में ढक्कन है, उसे अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए और फिर इसे ब्रेड के स्लाइस पर रखकर इस तरह से कट कर लीजिए। तो आप किसी भी शेप में इसे बना सकते हैं। मैं हार्ट शेप में बना रही हूँ और कुछ मैं राउंड शेप में बना रही हूँ। तो जैसे भी आपके पास कोई भी आकार की कोई ढक्कन है, उसी से आप इस तरह से कट करके ब्रेड स्लाइस को शेप में जो भी आप बनाना चाहते हैं उसी तरह से आप इसे बना लीजिए। और इस तरह से सभी ब्रेड स्लाइस से अलग कर लेंगे शेप्स को, जो भी शेप में बनाएंगे हम। तो इस तरह से मैंने तीन शेप में बनाए हैं। ये हार्ट शेप है, ये बड़ा हार्ट शेप है और ये मैंने राउंड शेप में बनाए हैं। तो इस तरह से आप भी इस तरह से कट करके कोई भी शेप बना सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैंने ये लिया है, एक डेढ़ चम्मच के लगभग मलाई ली है। तो इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी चीनी। तो इसमें मैंने पाउडर शुगर का यूज़ किया, आप दाने वाली चीनी भी ले सकते हैं। तो ये मावा है मेरे पास और मावे की जगह आप मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो ये मावा पड़ा था मेरे पास तो मैंने मावा मिला लिया। तो आप चाहो तो इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं दो तीन चम्मच। अगर मिल्क पाउडर नहीं है तो आप ओनली मलाई भी ले सकते हैं, गाढ़ी मलाई ले लीजिए। तो ये थोड़ा मैंने फ्रेश मलाई ली है तो ये थोड़ा सा पतली है, तो इसमें थोड़ा मावा डाल देंगे क्रश करके। तो इसकी जगह आप मलाई या मिल्क पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये मावा के साथ वैसे बहुत ही अच्छा लगता है। और ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। तो अब इसमें ऐड कर देंगे दो चम्मच नारियल का बूरा। अगर मलाई लेंगे तो भी आप नारियल का बूरा ज़रूर डाल लीजिए, अगर मिल्क पाउडर लेते हैं तो भी नारियल का बूरा ज़रूर डाल लीजिए। तो ये देखिए अब रेडी है। तो अब ये जो ब्रेड स्लाइस है ना मैंने जो लिए थे, इसमें एक ब्रेड स्लाइस पे इस तरह से दो जो हमने मावा का मिक्सचर बनाया है ना वो इस तरह से सेपरेट कर देंगे। सेपरेट करने के बाद इसे अच्छी तरह से एक स्लाइस रख देंगे और इस तरह से इसे बंद कर देंगे। तो इसी तरह से फ्रेंड्स सभी रेडी कर लेंगे। तो इस तरह से एक स्लाइस लेंगे, उस पर चम्मच से इसे फैला देंगे और इस तरह से दूसरा स्लाइस चिपका देंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स सभी रेडी कर लिए हैं मैंने।
तो अब हम मैंने लिया है ये शुगर, तो दो तीन चम्मच पाउडर शुगर लिया। आप दाने वाली चीनी भी ले सकते हैं, तो पर दा, दाने वाली चीनी को घुलने में टाइम लगता है। फ्रेंड्स इसमें कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने येलो कलर लिया है दो पिंच। तो झटपट से बनाना है तो कम टाइम में हमें तो इस तरह से बना सकते हैं। ये तो मैंने थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया चार पाँच चम्मच के लगभग। जिस भी क्वांटिटी में आप बना रहे हैं उस क्वांटिटी में पानी आप ऐड कर सकते हैं। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे एक साइड में रख देंगे और इस तरह से हम येलो कलर के बनाएंगे। तो ये मैंने दूध लिया है आधी कटोरी के लगभग। इसमें हम डालेंगे रूह अफ़ज़ा। आपके पास रोज़ सिरप है तो रोज़ सिरप डाल लीजिए, रूह अफ़ज़ा भी डाल सकते हैं। कोई भी आपके पास शरबत है तो आप डाल सकते हैं। अगर आपके पास ग्रीन कलर का है तो ग्रीन कलर का बना लीजिए। तो ये रोज़ सिरप लिया मैंने और ये दोनों हमारे जो लिक्विड मिक्सचर है वो रेडी हो चुके हैं। ये देखिए, तो इन दोनों को रख लेंगे एक साइड में। और ये मैंने नारियल का बुरा लिया है, कोकोनट पाउडर लिया है फ्रेंड्स। कोकोनट पाउडर से कोट करेंगे तो इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब मैंने जो ब्रेड के स्लाइस रखे थे ना, जो हमने जो मावा वाला मिक्सचर लगाया था, वो ब्रेड स्लाइस को इस तरह से लेंगे और रोज़ रोज़ सिरप में अच्छी तरह से भिगो लेंगे। इसे ज़्यादा देर नहीं रखना है, फटाफट से इसे निकाल लेना है। इस तरह से जो कोकोनट पाउडर है उसमें कोट करेंगे। इसी तरह से हम येलो कलर वाला बना सकते हैं। तो किसी भी शेप में आप बना सकते हैं और किसी भी कलर में बना सकते हैं। तो मैंने येलो कलर और पिंक कलर में बनाया है। तो इस तरह से एक बार डालते ही इसे निकाल लेना है, तो ज़्यादा हमें देर नहीं रखना है। और ये सभी जो भी हमने सा, सामग्री ली है ना, तो ये जो पानी है या दूध है वो ठंडा होना चाहिए, बिल्कुल गर्म नहीं होना चाहिए। तो किसी भी अगर गर्म लेंगे ना तो ये अच्छे नहीं बनेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स बना लेंगे सभी। तो इस तरह से ये देखिए सभी मैंने रेडी कर लिए हैं। अच्छी तरह से रोज़ सिरप में या लिक्विड में डिप करके इसे कोकोनट पाउडर से कर लेंगे और फिर इसे गार्निश कर सकते हैं आप मनचाहे तरीके से। तो आप चाहें तो ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लीजिए या सिल्वर वर्क से गार्निश कर लीजिए या फिर आप टूटी फ्रूटी से गार्निश कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा सिल्वर वर्क लगा रही हूँ तो दिखने में अच्छा लगेगा और मिठाई वाला लुक तो सिल्वर वर्क से ही आता है ना फ्रेंड्स। तो ये देखिए कितने अच्छे से हमारे जो सेंट पीस हैं रेडी हो गए हैं ब्रेड के स्लाइस। और ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं, खाने में भी बहुत ही यमी लगे थे क्योंकि ये मावा का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा लगता है। और फ्रेंड्स एक बात है, इसे पता ही नहीं चलेगा और खाने में इतने अच्छे लगेंगे ना तो पता ही नहीं चलेगा कि ये ब्रेड से बनाए हैं। तो इसे खाते टाइम बिल्कुल भी विश्वास नहीं कर पाएगा कोई कि इसे आपने ब्रेड से बनाया। और दिखने में देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। और जो फेस्टिवल का सीज़न चल रहा है ना आजकल, किसी भी त्यौहार पर या किसी भी ओकेज़न पर इसे बना सकते हैं। बहुत ही यम्मी और अच्छे से और गुड लुकिंग है। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। तो इसी तरह से फ्रेंड्स आप भी रेसिपी को एंजॉय करिए। ये देखिए एक मैं कट करके दिखाती हूँ फ्रेंड्स। कट करने से देखिए कितने स्मूथ और कितने सॉफ्ट और अच्छे लग रहे हैं। और ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। मावा की जो फीलिंग है ना वो बहुत ही यम्मी लगेगी। तो फ्रेंड्स अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। चैनल पर नहीं हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching, bye friends.